तुझी जेराम जी की नमस्कार कैसे हैं आप सब? आज के टोपिक बहुत ज़्यादा सीरियस टोपिक है मतलब आज कल के टाइम से रिलेट करता हुआ और बहुत सारी जिंदिगियां इसके कारण बरबाद होती है ऐसा टोपिक है मैं चाहूँगी आप लोग भी अपनी राय देना इस मामले में और देखे आप मेरे वीडियोज देख रही हैं जाईर सी बात हैं मैं एक लेडिज हूँ mostly लेडिज लेडिज के वीडिज ज़्यादा देखती हैं तो आप भी इस चीज से रिलेट करती होंगी जब एक लड़की की शादी होती है वो जब ससुराल जाती है उससे पहले की दुनिया उसकी और बाद की दुनिया जाईर सी बात आप सबी को भी पता है एकदम डिफरेंट होती है मतला जमीन आसमान का अंतर होता है और जैसे जो वो टीनेज जो होती है उसके बाद में फिर एक बंदा सपने देखने लगता है, एक लड़की सपने देखने लगती है, उसके एक फिल्मी दुनिया होती है, वो दुनिया में एक दम खो जाती है, उसको वैसा ही लगता है, वो तरह ने ने प्यार का भूत, वैसा ही चलता रहता है, और फिर शादी को भी वह उस प्यार में ही कनवर्ट समझती है मतलक होती है शादी प्यार सब कुछ एक जैसी चीजें एक दूसरे से जुडिवी चीज़ें एक दूसरे के साथ मिली चीज Saxe 5 लेकिन क्या है शादी के बाद में क्या होता है जब वो लड़कियां जिम्मेदारियों do साथ में और फिर उनको एक लाइफ पार्टनर मिलता है तो उन्होंने सपने तो देखे होते हैं सिर्फ और से प्यार के एक हस्ते खुश्ते मतब हसी खुशी के साथ में और हस्ते खेलते खुशाल परिवार के सपने देखे होते हैं और फिर क्या होता है जब वो जिम्मेदारियां जब अपढ़ती है ना उन्हें जिम्मेदारियों के साथ में एकदम से ऐसा तुफान आता है जिसको बहुत सारे उस फैमिली के बहुत सारे जो मेंबर होते हैं वो जेलते हैं देखे एक बंदे पर दो बंदे पर इन चीजों का इफेक्ट नहीं पड़ता मेरे ख्याल से उस परिवार में हर एक बंदे पर उसका इफेक्ट पड़ता है वो बंदा उस लड़की का मायका हो सकता है या फिर उस लड़की का ससुराल हो सकता है हर एक बंदा उससे इफेक्ट होता है तो शादिके बाद में जब ल्ड़की से सुराज जाती है उसके एक अलग सपने होते हैं लेकिन जब जिम्मेदारियां निभाती है तो वो सपने कहीं तूटते से नजर आते हैं कहने का मतलब यह है कि जब जिम्मेदारियों का बोज जब पड़ता है ना तो सपने तो बहुत दूर रह जाते हैं वो सपने तो बहुत दूर रह जाते हैं उन सपनों के साथ में उन जिम्मेदारियों को निभाने में कुछ परसेंट ही काम्याब हो पाती हैं मतलब कि बहुत सारे रिस्ते उसी दोर में उनके छूट जाते हैं यही चीज हम आज के वीडियो में डिसकस करने वाले हैं टोपिक बहुत सीरियस है बहुत सारे परिवार इफेक्ट होते हैं माई का पूरा इफेक्ट होता है उससे ससुराल वाले परेशान होते हैं वो लड़की सबसे ज़्यादा परेशान होती है mentally disturbed होती है सुखी वो लड़का भी नहीं रहता सब कोई परेशान होते है तो उस समय में उस दोर में कौन सी ऐसे चीज़े हैं देखे मेरी शादी को 12 साल होगे चोटा मूँ बड़ी बात हो सकती है लेकिन मेरी ये सोच रही है कि मुझे जहां से जो चीज अच्छी लगी मैंने ले लिए तो यहां पर मैं आप लोगों की साथ में वही अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ शुरुआती जो दोर होता है वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है परेशानिया एकदम ताबड तोड़ आती है लड़की उनके सामने वो भई एक नए घर में आई है हर एक चीज उसके लिए चैलेंजिंग है उसको एक नए लाइफस्टाइल फोलो करनी है उसके टूथ ब्रस्त कख जब शादी के बाद आती है जब चेंज होती है कपड़े चेंज होती है हर एक चीज उसकी चेंज हो जाती है नया घर, नया परिवार, नये कपड़े, नया लाइफस्टाइल, तो उसको किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए, और परिवार के बारे में हम बात में बात करेंगे, बस उस लड़की के बारे में बात करेंगे, क्योंकि पूरा परिवार वही है, एक वो लड़की ही चेंज ह हो ही यह उस ग inheritance है और अब इन्स का वहा है था मैज़ेक्पी आफ इसको चेंग होने में तो समय लगीगा और वह क्या ओता है कई बार नोग सबहां ले लेते हैं पहते हैं और फैसलों के चक्कर में लाइफ डिस्ट्रोई परिवार खराब आज कल के दोर की शमस्य है उसे समय में वह लड़की अगर थोड़ा सा इन चीजों का ध्यान रखे न तो परिवार तूटने से बच सकता है और उसकी खुद की लाइफ भी बहुत अच्छी हो सकती है तो देखें पहली ब भी सोचिए कि आप एक जिम्मेदारी में बंदने जा रहे हैं गरस्त जीवन सबसे कठीन जीवन बताया गया है कहते हैं सन्याशियों का जीवन सैयम पूर्वक होता है लेकिन गरस्त जीवन जो होता है न उसमें जितना सैयम होता है न उसमें जितना सैयम चाहिए मेरे ख्या बातों पे रिय majesty focus आपने करने से अच्छा है कि अगर छोटी स्थ प्रोब्लम कोई भी हो सकती आपके कपड़े पहनने पे आपके उठने पर हो अपका खाना भंटानाड कर में वे सकती आपका खाना खाने पर फैरिकले मां उन्हों चीजों में बोट इसी चीज़ से श्ट्रेस में आए दूसरी गलती करोगे। दूसरी गलती से मतलब यह नहीं है, कि आपने गलती किये। बस यह है कि जिस नए परिवार में आप गए हो उसके अफोर्डिंग वो चीज चेंज है है आपने। तो वो दूसरी डेफिनेटली आप करो ही करोगे तीसरी भी हो सकती है तो उस चीज को आप हाइलाइट ना करके उस चीज को माइंड पर ना ले करके लाइटली लो की परिवार में माबाप हमारे होते हैं बैन भाई के बीच में हम रहते हैं तब भी इस तरीके की चीजे आती है, माई के वाले भी टोकते हैं, ऐसे क्यों खा रही है, ऐसे क्यों कर रही है, कोई बात नहीं, आप खा रहे हो, स्माइल के साथ में भी आप बोल सकते हैं, तो सहियम, ग्रस्त आस्रम में, ग्रस्ती में जब आप गुशते हो, तो सबसे ज़ चोटी-चोटी चीजों से क्यों लड़की परेशान होती है फिर वह किसको कहीगी जा तो अपने माइके में बताएगी तो भी प्रोब्लम क्रियेट होनी है खुद के अंदर रखेगी तो भी वह एक पूरा बवाल बनके निकलता है फिर थोड़ी-थोड़ी वाते जुड़के खटी निकलती हैं अगर लड़के को बताएगी लड़का भी फ्रस्ट्रेट होएगा दीरे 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 लड़ईयां शूर्ग हो जाएगे खराबी क्या आई सबसे ज़्यादा नुक्सान उस लड़की को हुआ उसकी ग्रस्ती में एक टाइप से बवाल सा मचेगा उसकी जो नई नई जिन्दिगी शुरू हुई थी जिसमें उसने प्यार के सपने देखे थे वो एकदम से उजड़ी हुई मैसूस होगी फिर दीरे दीरे करके माईके वाले इफेक्ट होगे फिर ससुराल वाले होगे ससुराल वालों का इतना सा अंतर होता है कि वह एक समय के कि बाद में सेटल हो जाते हैं कि सबसे जदा वो लड़की होती है तो उन चीज़ों को lightly लेकर समय दो उस रिस्टे को समय दो समय के साथ में हशी-खुशी के साथ में आप उस चीज में गुज जाओ गुज जाओ गुज जाओ हां आसान नहीं है लेकिन बस एक चीज दिमाग में रखनी है कि यह शुरुवाती दोर आपका नहीं सबका ही ऐसा होता है हकीकत है यह मैं इसमें यह नहीं कह रही आपका ही नहीं सबका ही ऐसा होता है उम्मीदें होती है हर एक बंदे को उम्मीदें होती है ससुराल वाली फैमली को चाहिए वो ननद हो देवर हो सास हो सबको अपने अकोडिंग एक उन्होंने की उम्मीद बना रखे उन्होंने के आपका चरित्र बना रखे कि आप इस तरीके से आप इस घर में रहोगे तो वो सारी उमीदे हैं वो धीरे-धीरे तूटती हैं लेकिन अगर आप चेंज मत हो लेकिन स्माइल अगर चेरे पे है आपने रियक्ट नहीं किया आपने मेंटली स्ट्रेस नहीं लिया आप सेम अच्छा खासा व्यवार जैसा आप अपने परिवार में माईके में करते हैं स्माइल के साथ में सब के साथ उठना बैठना त्यार से बात्ते करना तो मैं गारंटी देती हूं कि वो जो चीज़े है ना वो नोटी सोनी बंद हो जाएंगी समय के साथ कि आप ये गलती कर रहे हो वो गलती कर रहे हो वो सारी जीज़े नोटी सोनी बंद हो जाएंगी कोई आपको टोक कीगा भी नहीं बस चेहरे पे अंदर से स्माइल होनी चाहिए खुशी होनी चाहिए ये नहीं दिखना चाहिए कि आपके उपर उस बात का कोई असर हुआ सबके साथ में आप सुकुन से बैट हो जो घर में आपसे काम होता है जैसे वो लोग चाहते है वैसे चाहे थोड़ा कर लो लेकिन वैसे कर लो क्योंकि आपको change होना पड़ेगा उस परिवार की according वो पूरा परिवार आपकी according नहीं वदलने वाला अब आप उस परिवार की according जैसे जैसे थोड़ा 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 आपने आपको डालना शुरू करोगे आपको अपने आप में ही खुशी महसूस होनी शुरू हो जाएगी परिवार वालों को भी अंतर दीरे दीरे दीखना शुरू होगा और सबसे बैस्ट बात पती और पत्नी का जो रिस्ता होता है वो नीट उतेगा उसमें लड़ाई जगड़े नहीं होंगे क्योंकि वो लड़ाई जगड़े जादा तर परिवार के इन्वोल्मेंट के कारण ही होते हैं family involved होती है और family तो भाई involved होगी उस लड़के को उन्होंने पाल पोस्कर इतना बड़ा किया है उसके साथ उसनोंने इतने सपने देखिया है सब कुछ इतना किया है तो बस सिर्फ वो जॉपका जो वेवार है ना जैसा आपने माईके में किया खुशी खुशी रहना हर एक चीज को लाइट ली लेना वो जो है न वो आपने अपना लिया न जिन्दगी बन जाएगी किसी को भी आपसे आने वाले समय में कोई दिकते नहीं होंगी और सबसे महीन बात जब सुरुवाती ये दोर होता है अगर आपने स्माइल के साथ में अ घर चोड़ना ससुराल चोड़ना जो कि जादा तर लड़कियां कर देती हैं ससुराल की बाते माईके में बताती हैं फिर ससुराल से वो धमकी बरी बाते करके कि मैं जा रही हूं माईके वो चोड़ना क्या होता है उससे एक बार आपने वो किया दो बार किया तीन बार किया चोथी बार में उस फैमिली को आदत पढ़ जाती है रोजगाना टके वो लोग ऐसा समझते हैं और रिष्टे इतनी आसानी से टूटते नहीं तो वो चीज जो है ना वो उसी गिसी पिटी लाइब में चलती रहती है मतलग चेंज कुछ नहीं आना जिंदगी वैसे गिसी कोशिश की maturity दिखाई कि हां किसी के कहने से कोई कुछ गलत नहीं हो जाता दूसरी बात किसी के कहने से हम चोटे नहीं हो जाते माफी मांगने से हम चोटे नहीं हो जाते वो पूरा एक परिवार है हम एक single person है हम single person है इसलिए हमें बदलना पड़ेगा अब मेरे को जैसा लग होते हैं हम फिर कभी बाकी की बाते करेंगे इस मामले में लेकिन आप लोग अपनी राई जरूर देकर जाना कि आप लोग क्या सोच रखते हो क्योंकि एक बहुत बड़ी समस्या है आडोस पडोस में इधर उधर जहां देखते हैं परिवार टूट रहें गली मोले में रिस्त करें वह कहां जाए क्या रास्ता निकाले तो भाई अपनी तो यह सोच है कि सबकी सुनने से अच्छा सबकी सुनने से अच्छा और इस दुनिया की गुलामी करने से अच्छा अपने परिवार की थोड़ी सी सुन ली जाए और हसी खुशी उसी परिवार को शैटल करने की को को नीचे गिराने के कोशिश करें तो अपनी तरफ से शुरुवाती दो-तीन साल तक 100% देखे देखो और फिर भी अगर कोई कि रिजल्ट नहीं मिलता है तब तो भाई कुछ न कुछ strong step लेना ही होता है लेकिन शुरुवाती दो-तीन साल तो सही हम रखना ही है कि जिन्दगी एक बार मिलती है और उसको खुशी-खुशी से जिया जाए ठीक है तो चलिए मिलूंगी आज फिर से एक नहीं वीडियो के सा साथ में और नेक्स्ट किस टॉपिक पर वीडियो होना चाहिए कॉमेंट बोक्स में जरूर बताना और इस से रिलेटेड राय अपनी जरूर रखना है जैश रिशाद